तो इस वक्त में मौझूद हूँ यूपी बॉर्डर पे जैसे की बार-बार कहा जा रहा है कि किशानों का जो आंदोलन है किसी एक समुदाय का नहीं है किशानों का अंदोलन जो है हर समाज को हर वर को जोड़ के रखा हुआ है हिंदू, मुस्लिम, सी, किसाई जितने भी भाई चारे हैं वो बरकरार रखे हुए हैं देखे हमारे साथ कुछ मुस्लिम समाज के लोग हैं, मुस्लिम समाज के भाई हैं, हमारे साथ मौझूद है यूपी बॉर्डर पे जो बैरगेटिंग जहान लगाए गई है, उसी के आसपास में मौझूद है इससे बाचित करते हैं, कि क्या बताना चाहती है सादूरों के बारे बताना है चाहता है कि हमारी रोटी एक तुजरी में बंद किया जा रहा हुआ हम उसको ओने नहीं नहीं देंगे हम किसानों के समरतने वह waiver हम खुद भी किसान है, तो इस नहीं होगा अच्छा तो कैसे आप देखते हैं कि बार बार जो है सरकार आप लोगों को समझा रही है कि इस बिल से आपको फायदा होने वाला कल भी बजट जो पास किया जा रहा तो उसके दोरान भी है अच्छा पास पूरा डाटा है अगर सरकार ने बचट में किया है तो जो मेरे पास एक ख़बर थी मैंने सुना उसको अगर किसान ने लोंद ले रखा है एक लाग करोड का है वो तो जी एक लाग करोड का है आपको पता है वो माफ तो नहीं किया और जो लोग बड़े लोग थे वो लोन लेकर वाग गए उनका बारा करोड का है वो बारा लाग करोड को माफ कर दिया सारा तो ऐसा हम होने देंगे रोटी ती जोरी में ने बंद ह परते हैं स्विंट हैं लीए आप erf हम अपने रूटी बचाने के लिए यह सब आजैना कि जहांते हैंते हैं जो घार ने अए और हमारी रोटी का सवाल है इस लिए हम इसको जाने नहीं देंगे हम अपनी रोटी क्षिख को बचाएंगे जब तक बिलू आप सी नहीं है पर खसे एप आघए बहुत ऑच्छ से बाल रहा हैं जाने को करता है नहीं बिल्कुल नहीं हम घर बिल्कुल नहीं जाएंगे जब तक नहीं जब तक बिलो आपसे नहीं गरों आपसे नहीं कि अ कि अ अ अ